हेलो एवरीवन, आज हम क्लास एट का chapter the NAIVE FRIENDS का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। इसके फर्स्ट पार्ट को हम पढ़ चुके हैं, तो चलिए स्टोरी का थोड़ा सा समरी जान लेते हैं। ये स्टोरी दो भाई बहन केशव और श्यामा के बारे में है, जिसके घर के छज्जे पे एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। बच्चे बहुत ज़्यादा उत्सुक थे और वो चाहते थे कि किस तरह से वे उस अंडे को देख सके और किस तरह से उसकी देखभाल कर सके। इसके लिए दोनों भाई बहन बस उस नीचे छज्जे के नीचे खड़े रहते हैं। तभी माँ आती है। ये हम पढ़ चुके हैं, आइए इसके बाद का स्टोरी देखते हैं। It was the month of summer. Babuji had gone to work. Having put both children to sleep, Ma had lain down to rest. But the children were nowhere near sleeping, eyes shut. They held their breath up and waited for the right moment. As soon as they were sure Ma was asleep, they got up quietly, unlatched the door and crept out. Soon they were making preparations to safeguard the eggs. गर्मी का महीना था, बाबूजी काम पे गए हुए थे और दोनों बच्चों को लेके माँ भी थोड़ा आराम करने गई थी। लेकिन बच्चों की आंखों में नींद कहाँ, वे अपनी आंखें बंद किए बस सही समय का इंतज़ार कर रहे थे। जैसे ही वे निश्चिंत हो गए कि माँ सो रही है, वे चुपके से उठते हैं, दरवाज़ा खोलते हैं और धीरे-धीरे बाहर निकल जाते हैं। फिर वे अंडों के बचाव की तैयारी में लग जाते हैं। Keshav brought a stool from the room, but it was not still high enough to reach the cornice. He then brought a small bathing stool to place under the first and gingerly climbed on top. Shyama held the stool with both hands. Its uneven legs made it rather wobbly, and it tipped slightly whichever way the pressure increased. Only Keshav knew what fear, what dread assailed him at that moment. Keshav कमरे से एक स्टूल लेके आता है, लेकिन वो स्टूल उतना ऊंचा नहीं था कि उस पे चढ़ के छज्जे तक पहुंचा जा सके। वह फिर से एक नहाने वाला छोटा स्टूल लाता है और उसे पहले वाले स्टूल के नीचे रख देता है। फिर वह चढ़ जाता है। श्यामा स्टूल को कस के पकड़े रहती है। कभी-कभी स्टूल हिलने लगता है तो सिर्फ केशव ही समझ सकता था कि वह कितना ज़्यादा डरावना था। He would grab the cornice to steady himself and scold Shyama under his breath, Hold fast or I'll come down and beat you nicely. But poor Shyama's attention was taken up by the cornice. Time and again her mind veered in that direction and her grip on the stool slackened. The moment Keshav's hand reached the cornice, the birds flew away. Keshav saw some twigs scattered on the cornice and three eggs lying on them.
वह छज्जे को कस के पकड़ लेता है ताकि वो खुद को सीधा खड़ा रख सके। फिर श्यामा को डांटता है, ठीक से पकड़ो, नहीं तो नीचे आऊँगा और मैं तुम्हारी अच्छे से पिटाई करूँगा। लेकिन श्यामा का ध्यान तो बार बार छज्जे की तरफ चला जा रहा था और कभी-कभी उसकी पकड़ ढीली हो जा रही थी। जैसे ही केशव का हाथ छज्जे तक पहुंचा, चिड़िया वहां से उड़ गई। केशव देखता है कि वहां कुछ तिनके बिखरे हुए हैं और वहां पे तीन अंडे पड़े हुए हैं। There was no nest like the one he had seen on trees. Shyama asked, Can you see any chicks, Bhaiya? There are three eggs. The chicks haven't come out yet. Show me, Bhaiya, how big are they? I will. But first, bring some rags and lay under the eggs. The poor eggs are lying on twigs and straw. वह वहाँ पे कोई घोंसला नहीं देखता है। जैसा कि घोंसला उसने पेड़ों पे देखा था, वहाँ वैसा कोई घोंसला नहीं था। फिर श्यामा पूछती है कि भैया, क्या आपको चूज़े दिख रहे हैं? केशव आंसर देता है, यहाँ तीन अंडे हैं, चूज़े अभी निकले नहीं हैं। फिर श्यामा कहती है कि भैया, मुझे भी दिखाओ कि वे कितने बड़े हैं। केशव कहता है कि मैं तुम्हें दिखाऊंगा, लेकिन जाओ पहले कोई बोरा लेके आओ। अंडे को, अंडे जो है वो तिनके और पुआल पे ऐसे ही पड़े हुए हैं। Shyama ran out and returned with a piece of cloth torn out from an old sari. Keshav leaned to take it from her, folded it a number of times to make it into a cushion and placed it under the eggs. I also want to see them, Bhaiya, Shyama pleaded. Shyama दौड़ के गई और अपनी माँ की एक पुरानी साड़ी का टुकड़ा लेके आई। केशव उस साड़ी को कई बार फोल्ड करके अंडे के नीचे रख देता है ताकि वो मुलायम हो जाए और अंडे आराम से रह सके। तो श्यामा कहती है कि भैया मुझे भी देखना है, मुझे भी दिखाओ। Yes, yes, I will show them to you, but first bring the basket so that I can make a roof, replied Keshav. Shyama handed the basket from below and said, Now you come down, it's my turn. Keshav rested the basket against the branch and said, Go, bring the water and grain. Let me get down and then you can have a look. तो वहाँ पे केशव कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें दिखाऊंगा, लेकिन जाओ जाके पहले टोकरी लेके आओ, तब मैं वहाँ पे उस टोकरी को रख दूंगा और फिर तुम देख लेना। केशव श्यामा जाती है और वो टोकरी लेके आती है और पकड़ा देती है और वह कहती है कि अब तुम नीचे उतरो, अब मेरी बारी है। केशव उस टोकरी को पेड़ की डाली पे रख देता है और फिर वहाँ पे वह पानी और अनाज भी रखता है। उसके बाद वो नीचे उतर जाता है और कहता है कि तुम देख लेना।
Shyama brought the bowl of water and rice too. Keshav placed them both under the basket and climbed down softly. Shyama begged once again, Bhaiya, help me climb up too, so I can see. You'll fall down. I won't fall down, Bhaiya. You hold the stool. No, no. If you fall down, Ma will make chutney out of me. तो श्यामा चीज़ें ला के दे देती है। केशव टोकरी को अच्छे से रख देता है और धीरे से नीचे उतरता है। अब श्यामा फिर से केशव से रिक्वेस्ट करती है कि भैया चढ़ने में मेरी मदद करो ताकि मैं भी देख सकूं। केशव कहता है कि नहीं, तुम नहीं देखोगी, तुम गिर जाओगी। फिर श्यामा कहती है कि मैं नहीं गिरूंगी भैया, तुम स्टूल को कस के पकड़े रखो। केशव कहता है कि नहीं नहीं, अगर तुम गिर गई तो माँ तो मेरी चटनी ही बना देगी। She will accuse me of helping you up. What will come out of you seeing them anyway? Now the eggs are comfortable. When they hatch, we'll both look after the chicks. The two birds would approach the cornice only to quickly fly away again. Keshav wondered if they were scattered, scared, and he took away the tools. Shyama was tearful. You didn't show me, she complained. I'll tell Ma. Keshav आगे कहता है कि तुम्हारी मदद करने के लिए माँ मुझे दोषी मानेगी और फिर वह मुझे सज़ा भी देगी। वैसे भी तुम्हारे देखने से क्या होगा, अंडे अब आराम से हैं, जब वे फूट जाएंगे तो हम दोनों मिलके चूज़ों का ख्याल रखेंगे। दोनों चिड़िया आती है और फिर तुरंत से उड़ जाती है। केशव सोचता है कि शायद वे डर गई हों, इसलिए वह वहाँ से स्टूल को हटा लेता है। श्यामा का चेहरा रोने जैसा हो जाता है और वह कहती है कि तुमने मुझे नहीं दिखाया ना, मैं माँ से तुम्हारी शिकायत ज़रूर करूँगी। I'll bash you if you tell Ma. Then why didn't you show me? And what if you had fallen down and broken your head? So what, big deal? You just wait, I'll tell Ma. Just then the door opened and Ma came out, shielding her eyes from the blazing sun. What are you two doing out there in the sun? Keshav उसे धमकी देता है कि अगर तुम माँ को कुछ भी बताओगी तो मैं तुम्हें ज़रूर मारूंगा। श्यामा कहती है कि फिर तुमने मुझे दिखाया क्यों नहीं? केशव कहता है कि अगर तुम गिर जाती, तुम्हारा सर फट जाता तो क्या होता? श्यामा कहती है तो क्या होता, रुको मैं माँ से तुम्हारी शिकायत ज़रूर करूँगी। तो उसी समय माँ आ जाती है और फिर वो कहती है कि तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो, धूप में तुम क्यों हो? She asked, who opened the latch? How many times do I have to tell you not to come out in the afternoon? Keshav had opened the latch, but Shyama didn't say that to Ma. She was scared that he might get a beating. Shyama was afraid Sorry, Keshav was afraid that Shyama might squeal. He hadn't shown her the eggs and so didn't trust her. तो वह कहती है, माँ कह रही है कि दरवाज़ा किसने खोला? मैंने कितनी बार कहा है कि धूप में बाहर नहीं जाना है, लेकिन छिटकनी तो केशव ने खोला था। लेकिन श्यामा ये बात माँ से नहीं कहती है। उसे डर था कि केशव को ज़रूर पिटाई पड़ेगा। केशव भी डर रहा था कि श्यामा माँ को ज़रूर सब कुछ बता देगी। उसने अंडे नहीं दिखाए थे ना, इसलिए उस पर भरोसा भी नहीं किया जा सकता है और वह सोचता है कि अब तो उसे पिटाई ज़रूर पड़ेगा। Whether Shyama was silent out of love or because she was party to the crime is a matter of con- some concern. Perhaps it was both. Ma scolded them and took them both back inside the room. She latched the door and started fanning them softly. It was only two o'clock in the afternoon and hot summer wind was blowing outside. Soon the two children were sleeping. तो ये सिर्फ अनुमान लगाया जा सकता है कि श्यामा अपने भाई के प्यार की वजह से चुप थी या इसलिए कि वह भी उसमें बराबर की भागीदारी थी। शायद दोनों। माँ दोनों को डांट के अंदर ले जाती है, दरवाजे को बंद करके दोनों को पंखा झलने लगती है। अभी तो गर्मी में का टाइम था और दो ही बज रहे थे, इसलिए दोनों बच्चे जल्दी ही सो जाते हैं। Shyama woke up with a start at four o'clock. The door was unlatched. She ran to the cornice and looked up. There was no sign of basket. She chanced to look down, ran back to the room and shouted, Bhaiya, the eggs have fallen down. The chicks have blown away. Keshav ran to the cornice and saw that the three eggs were broken on the floor. Shyama चार बजे उठती है और वह दरवाज़ा देखती है कि खुला हुआ है। फिर वह छज्जे की तरफ दौड़ जाती है और ऊपर देखती है। वहाँ टोकरी का नामो निशान नहीं था। अचानक वह नीचे देखती है और फिर दौड़ते हुए रूम में जाती है और कहती है, भैया अंडे गिर चुके हैं और चूज़े उड़ गए हैं। केशव भी दौड़ के छज्जे की तरफ जाता है और देखता है कि तीनों टूटे हुए अंडे ज़मीन पे पड़े हुए हैं। A slimy white and yellow liquid was oozing out of them. The bowl of water was also lying upturned. Keshav went pale and stared at the ground with gloomy eyes. Where have the chicks flown to? Shyama asked. The eggs are broken, Keshav said sadly. सफ़ेद पानी, सफ़ेद और पीला लिक्विड उसमें से निकल रहा था और कटोरा भी वहाँ पे उल्टा पड़ा हुआ था। केशव का चेहरा फीका पड़ जाता है और वह उदास नज़रों से ज़मीन की तरफ देख रहा था। तब श्यामा पूछती है कि चूज़े कहाँ गए? केशव उदास होके कहता है कि अंडे टूट गए। And where have the chicks gone? Where do you think? He replied with some irritation. Can't you see the white liquid coming out? It would have turned into chicks in a few days. Ma shouted from behind, What are you two doing out in the sun?
श्यामा फिर पूछती है कि भैया चूज़े कहाँ गए? अब केशव चिढ़ के आंसर देता है कि तुम्हें क्या लगता है, क्या तुम देख नहीं रही हो, ये सफ़ेद पानी बाहर आ रहा है अंडे से, यही तो कुछ कुछ दिनों में चूज़े में परिवर्तित हो जाता। फिर माँ पीछे से चिल्लाती है कि तुम धूप में क्या कर रहे हो? माँ माँ, the eggs are broken, she said Shyama. You must have fiddled with them, said Ma angrily, looking at the broken shells. Now Shyama didn't pity her brother. He must not have put the eggs back carefully enough so that they had rolled off. He ought to be punished. He touched the eggs, Ma, said Shyama. Shyama कहती है कि माँ माँ अंडे टूट गए हैं। माँ टूटे हुए अंडे को देखकर कहती है कि तुम लोगों ने उनके साथ ज़रूर छेड़छाड़ किया होगा। अब श्यामा को अपने भाई पे दया नहीं आ रहा था। वह सोचता है कि ज़रूर भैया ने अंडों को ठीक से नहीं रखा होगा और इसलिए अंडे जो है वो लुढ़क गए, उसे सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। और श्यामा कहती है कि माँ भैया ने अंडों को छुआ था। Why? Ma asked. Keshav stood tongue-tied. How did you reach there? Ma said again. He kept a stool on the bathing stool and climbed up, Shyama said. Weren't you holding the stool? Keshav charged. You told me to, replied Shyama. You are a grown-up boy, Keshav, said Ma. माँ पूछती है कि क्यों केशव? तो केशव अब चुपचाप खड़ा था। माँ फिर पूछती है कि तुम वहाँ पहुँचे कैसे? इस पर श्यामा जवाब देती है कि इसने स्टूल के नीचे नहाने वाला स्टूल रखा और चढ़ गया। फिर केशव आरोप लगाता है कि क्या तुमने स्टूल को पकड़ा नहीं था? रियल है, ये आरोप सही भी था। अब श्यामा कहती है कि तुमने ही तो कहा था मुझे। माँ केशव से कहती है कि केशव तुम तो बड़े हो, तुम्हें ऐसा काम नहीं करना चाहिए था। Don't you know that when you touch birds' eggs they become tainted and then the birds don't hatch them anymore? So the birds drop the eggs themselves. Shyama asked her mother fearfully. What else would the birds do, Ma? Said Keshav. You have done a terrible thing. You, oh God, you have taken three lives. तो माँ कहती है कि क्या तुम्हें पता नहीं है कि जब अंडे को कोई छू देता है तो वह गंदा हो जाता है और फिर चिड़िया उसे फूटने नहीं देती। श्यामा डरते हुए माँ से पूछती है कि इसलिए चिड़ियों ने खुद से अंडा गिरा दिया? माँ जवाब देती है कि और वे क्या करते। केशव, तुमने बहुत ही टेरिबल, भयानक काम किया है, तुमने तीन जानें ले ली है।
Keshav looked pained. I only cushioned the eggs, he said quietly. Ma smiled back and replied, Be careful next time. Keshav बड़े दुख के साथ कहता है कि मैंने तो सिर्फ कुशन रखा था ताकि अंडे सेफ रह सके। तो माँ हंसते हुए कहती है कि अगली बार से ध्यान रखना। तो स्टूडेंट्स, ये था स्टोरी कि किस तरह से दो बच्चे जो बहुत नादान थे और वे अंडों की देखभाल करना चाहते थे, उसे बचाना चाहते थे, लेकिन अपनी नादानी में ही उन अंडों को वे गिरा देते हैं और वो अंडे फूट जाते हैं। तो I hope आपको ये स्टोरी समझ में आया होगा। Thank you.